9 जून भगवान बिरसा मुंडा का पुण्यतिथि है और उनका जीवन देश, समाज और राष्ट्र के लिए प्रेरणा का स्रोत है। भगवान बिरसा मुंडा का जन्म उस कालखंड में हुआ है जिस समय जहां उनका गांव उलीहातू है, चारों तरफ पहाड़ों से घिरा हुआ क्षेत्र, आने जाने का कोई ऐसा विशेष मार्ग नहीं, ऐसे स्थानों पर भगवान बिरसा मुंडा का जन्म हुआ है। उनके माता पिता सुगना मुंडा और कर्मी मुंडा बहुत गरीब परिवार के थे। घर में खाने के लिए ऐसा कोई साधन नहीं था, मजदूरी करके अपना जीवन निर्वहन करते थे। एक दिन एक परिवार के यहाँ मजदूरी करने के लिए गए और उधर ही खेत के तरफ बिरसा मुंडा का जन्म होता है, यानी घर में नहीं, खेत खलिहान में उनका जन्म होता है। फिर माता उनको पालन पोषण करके बड़ा करती है। माँ पिता का एक उद्देश्य होता है कि हमारी तरह वो मजदूरी न करे, पढ़ लिख करके बिरसा बड़ा आदमी बने, इसलिए उनको पढ़ा लिखा करके बड़ा आदमी बनाना चाहते हैं। इसमें उनकी एक मौसी थी जौनी करके, वो भी चाहती थी कि बिरसा अच्छा बड़ा आदमी बने, इसलिए उनके मामा जो आया भातु है वहाँ पर वो पढ़ने के लिए ले गए और वहीं पर अपने जयपाल नाग करके एक शिक्षक हैं, उनके यहाँ वो पढ़ने लगे प्रारंभिक पढ़ाई। और जब वहाँ पढ़ने लगे तो भगवान बिरसा मुंडा की विशेषता रही है, वो क्या है कि वहाँ पर गाय बकरी चराते थे और जंगलों में जाते थे, तो बाकी की तरह वो वहाँ का जो जड़ी बूटी है उसका भी अध्ययन करने लगे छोटा उम्र में, और उन्हें जड़ी बूटियों का ज्ञान भी हो गया, गाय बकरी भी चरा लेते थे और साथ ही बांसुरी बजाना ये भी उन्होंने उसी कालखंड में सीखा। लेकिन वहाँ पर तो प्रारंभिक पढ़ाई हुई, आगे की पढ़ाई उनको करना था। लेकिन आगे की पढ़ाई करने के लिए आ, वहाँ पर एक सुझाव आया कि चाईबासा में ईसाई मिशन का स्कूल है और वहीं पर नामांकन कराना पड़ेगा, लेकिन वहाँ पर नामांकन कराने के लिए ईसाई बनना पड़ता है, तो मजबूरी में क्या नहीं करता, तो उनको ईसाईकरण किया, उनका नाम दाऊद हुआ। ये घटना यानी उनका जन्म तो 15 नवंबर 1875 में हुई, लेकिन फिर मौसी के यहाँ गए और 1886 से लेकर के 1890 तक उन्होंने चाईबासा के मिशन स्कूल में रह करके अध्ययन करा प्रारंभ किया, नाम पड़ा दाऊद।
लेकिन वहाँ उन्होंने जो वातावरण देखा उससे उनका मन विचलित हो गया। वहाँ पर वो गए तो जिसको गाय को हम माता कहते हैं, जिसकी हम पूजा करते हैं, उसका लोग भोजन करते थे, खाना खाते थे। और ये जो माथे पर जो चुंदी होती है, चोटी होती है, वहाँ पर उनको काट दिया गया। इससे भी उनको एक बहुत बड़ी घृणा, यानी उनके प्रति एक गलत भावना बनी ईसाइयों के प्रति। ऐसा वो सोचते रहे ऐसे चार साल। जब उस कालखंड में मुंडा सरदार लोगों का जमीन को लेकर के एक आंदोलन चल रहा था, क्योंकि ये चर्च वाले लोग, जमींदार लोग मुंडा समाज के जमीन को लेकर के, यानी उसमें टैक्स लगाना, बाकी करना सब चल रहा था, नहीं देने पर उनकी जमीन को ले लेना, ऐसा एक अभियान था। तो मुंडा सरदारों ने भी आंदोलन किया था कि हम नहीं देंगे ऐसा करके। इसमें बिरसा मुंडा का भी सहयोग प्राप्त हुआ। जब ऐसा ये बात वहाँ का पादरी लोगों को पता चला तो इसका उन्होंने भी विरोध किया। तो कहते हैं कि पादरी ने कहा कि मैं तुमको मैं अपने यहाँ से निकालता हूँ। तो बिरसा मुंडा ने कहा, अरे तुम क्या निकालोगे, मैं तुम्हारे यहाँ स्वयं यहाँ से चला जाऊँगा, तुम्हारा जो हमारे धर्म के साथ जो खिलवाड़ कर रहा है ना, मैं एक पल भी नहीं रह सकता हूँ। ऐसा कह करके भगवान ये बिरसा मुंडा जी वहाँ से चलते हैं। वहाँ पर सामान था उनका हॉस्टल वगैरह में, तो उनके सामानों को ही बाहर फेंक दिया कि जल्दी से भागो ऐसा करके। लेकिन ना उस समय बंदगांव के एक जमींदार थे जगमोहन सिंह करके, उन्होंने इस दृश्य को देखा और वो उन समा उनका जो कपड़ा था वो भी उनको भी साथ में लेकर के वो चल दिए कि ये बिरसा में बहुत विलक्षण शक्ति है, प्रतिभा है, इसको और भी कहीं शिक्षा दिलाना चाहिए। तो उन्हीं के निर्देशानुसार बंदगांव के पास में ही एक धर्मगुरु यानी धार्मिक पाठ पढ़ाने वाले आनंद पांड करके एक व्यक्ति, आ, वो स्वासी जाति के हैं, उनके यहाँ वो ले गए। आनंद पांड वो जो है महाभारत है, रामायण है, वेद है, गीता का अच्छे जानकार थे। तो और उनका भाई था सुखराम पांड, वो तीर धनुष चलाने में माहिर थे। तो बिरसा मुंडा वहाँ पर गए और उन्होंने रामायण, वेद, गीता, रामायण सब का अध्ययन उन्होंने करने लगा। और साथ में उनका जो भाई था उनसे भी तीर धनुष बाकी जो कुछ तो जानते ही थे वो, लेकिन उन्होंने एक अच्छा अभ्यास किया। ऐसे कुछ दिन तक ऐसा वो चला, महीनों तक। फिर उन्होंने सोचा बिरसा मुंडा ने कि हम तो दिन में ये शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, लेकिन रात में हमारे पास समय है, रात में हम गाँव में जाएंगे। और गाँव में जाने लगे और अपने उम्र के लोगों को एक संगठन बनाना शुरू किया। उद्देश्य था अंग्रेजों को यहाँ से भगाना। उन्होंने ऐसे करके 500 से ऊपर लोगों का एक संगठन भी बना लिया। वहाँ पर पूरी शिक्षा मिलने के बाद, यानी लगभग एक साल तो पूरा उन्होंने वहाँ पर अध्ययन किया। फिर उन्होंने अपने साथियों के साथ आंदोलन करना प्रारंभ किया। आंदोलन के क्रम में उन्होंने दो दल बनाया। दो दल बनाया, एक दल राजनीतिक कार्य के लिए, दूसरा दल अपने समाज जागरण, धर्म जागरण के लिए, कुरीतियों को दूर करने के लिए। ऐसा दो दल बना करके समाज के कामों में उन्होंने जिम्मेवारी दे दिया और ऐसा उनका दोनों दल काम करने लगा। तो कई जगह पर प्रवचन देना, कथा करना अपने धर्म के बारे में, ऐसा उन्होंने करना प्रारंभ किया। लेकिन इसी बीच में चर्च के लोगों को, अंग्रेज लोगों को पता चला कि ये बिरसा है सो लोगों को, यानी अंग्रेजों के विरुद्ध में खड़ा कर रहा है। ऐसा सोच करके उन्होंने उसको अरेस्ट करने का प्रयास किया और जब ऐसा प्रवचन कर रहे थे उसी दरमियान में वो पकड़े गए और पकड़ करके उस समय का तारीख था 25 अगस्त अठारह सौ पंचानवे, उनको अरेस्ट करके रांची के जेलों में बंद कर दिया और कुछ दिन रांची जेल में रखने के बाद फिर उसको हजारीबाग जेल में ले गया। फिर लगभग दो हजार दो साल से ऊपर हो गया तो फिर 30 नवंबर अठारह सौ संतानवे को उनको पुनः छोड़ दिया। तो उनके साथियों ने भी उनको कहा कि अब पुनः फिर आंदोलन शुरू करना चाहिए, तो उन्होंने पुनः आंदोलन शुरू किया और उस आंदोलन में और लोग जुटते गए, जुटते गए, जुटते गए। जब आनंद पांडे के यहाँ थे तो उन्होंने वहीं पर अपने चैतन्य महाप्रभु हैं, उनके शिष्यों से उनका मुलाकात हुई, तो उनसे भी एक बहुत बड़ा प्रेरणा मिला और उस प्रेरणा से उनको लगा कि अलग यानी पंथ ऐसा कोई शुरू करना चाहिए। तो यही सोच कर उन्होंने बिरसाइत पंथ ऐसा उन्होंने शुरू किया और ऐसा करके उनका बिरसाइत पंथ भी चलना शुरू हुआ, अंग्रेजों का संघर्ष भी शुरू हुआ। यानी बिरसा मुंडा जी का तीन तरह से संघर्ष था। एक संघर्ष था जल जंगल जमीन और वहाँ का जो फॉरेस्ट एक्ट है, राजस्व है, इसके विरुद्ध में अंग्रेजों के साथ संघर्ष। दूसरा, ये जो धर्म संस्कृति अस्मिता अस्तित्व है, इसके साथ ये जो चर्च के लोग धर्मांतरण कर रहे थे उनके खिलाफ संघर्ष। तीसरा संघर्ष था जो समाज में व्याप्त कुरीतियां थी उसके खिलाफ भी उन्होंने जागरण का काम किया। ऐसा तीन तरह से आंदोलन बिरसा मुंडा ने प्रारंभ किया था और ऐसा क्रम चलता रहा। बिरसा मुंडा जी के जीवन का दो रोचक प्रसंग मैं बताता हूँ। एक वास्तव में उनका ये जो धरती आबा का जो जिक्र आता है, कहते हैं एक बार वो एक सभा से वापस आ रहे थे। उस क्रम में घनघोर बादल छाया और बिजली चमकी, वज्र गिरा और एक वज्र बिरसा के शरीर पर भी को भी प्रभावित किया। साथ में चलने वाला व्यक्ति देखा कि उनका शरीर तो पूरा उजला हो गया है, लगता है बिरसा तो खत्म हो गए हैं, उजला हो गया। अब लगा कि अब तो ये नहीं है। थोड़ा देर के बाद बिरसा मुंडा ने अपने से आवाज निकाला कि मुझे ईश्वर ने कुछ उपदेश दिया है, दर्शन दिया है कि इस धरती के अब्बा हो, तुमको इस देश के लिए, समाज संस्कृति के लिए बहुत काम करना है। उस क्रम में धरती अब्बा ऐसा करके वो प्रसिद्ध हो गया। आगे भी बहुत सा कुछ प्रसंग है। तो ऐसा करके धरती अब्बा के नाम से वो प्रसिद्ध हो गए। धीरे धीरे करते उन्होंने जड़ी बूटियों का इलाज तो करना सीख ही गए थे। तो ये सभी क्रम चलता रहा। ऐसे क्रम में बिरसा को पकड़ने के लिए रांची से अंग्रेजों ने कुछ फोर्स भेजा। उसमें बिरसा मुंडा बंदगांव के तरफ ही थे। जब उनको ये पता चला कि अंग्रेज आ रहा है इधर, तो बिरसा मुंडा ने भी अपने जो 500 से ऊपर जो उनके सहयोगी थे, तीर धनुष लेकर के वो भी वहां से चलते हैं। रांची और खूंटी के बीच में एक तांगा नदी है, वहीं पर दो, दोनों की भिड़ंत होती है और उस युद्ध में बिरसा मुंडा विजय श्री प्राप्त करते हैं। इसके बाद तो अपने साथियों का आवाज बुलंद हो गया, यानी मन खुशी चढ़ गई। ऐसा करके एक संघर्ष चलता रहा, काफी चलता रहा। ये 24 दिसंबर 1899 से उन्नीस जनवरी उन्नीस सौ जनवरी तक, यानी जनवरी 1900 तक, ये जो एक कुछ दो तीन महीने का जो संघर्ष है ना, ये भयानक संघर्ष हुआ है। यानी बड़ा दिन से उन्होंने एक उलगुलान शुरू किया। उलगुलान यानी क्रांति, एक संघर्ष, युद्ध करना। और उलगुलान का उनका जो प्रतीक था, यानी ध्येय वाक्य कहेंगे तो वो था अभय, यानी किसी से डरना नहीं, अपने संस्कृति के बचाने के लिए निर्भय होकर काम करना। इसलिए उनका प्रतीक जो चिन्ह था वो अभय था। इसके आधार पर उन्होंने काम शुरू कर दिया। और उस क्रम में वहाँ बिरजू मिशन है, उस पर रांची चुटिया वगैरह तरफ जो ईसाई का जो चर्च है, उधर गुमला का बसिया है, चक्रधरपुर एरिया का है, चारों तरफ से उनके साथियों ने हमला कर दिया चर्चों में, कितना चर्च को उजाड़ दिया तीर धनुष से। ऐसा एक संघर्ष वो काफी चला। उसी क्रम में बिरसा मुंडा को लगा कि हमको एक बड़ी सभा करनी चाहिए। ऐसा सोच करके उन्होंने जनवरी 9 को 1900 में उन्होंने एक डुमारी बुरु, उनका एक कर्म स्थली है, पवित्र स्थली है, वहाँ उन्होंने एक बड़ी सभा रखी। उस सभा में चारों तरफ से लोग सफेद झंडा, लाल झंडा अलग से ऐसा लेकर के, माथे में तिलक, रोरी सज धर कर के लोग सभा में चारों तरफ से आ रहे थे। हजारों लोग सभा में आए और वहां पर बिरसा मुंडा आह्वान करने वाले थे कि अंग्रेजों को जैसे भी यहाँ से भगाना है, यानी अबु अबुआ दिसुम अबुआ राज, यानी हमारा राज्य आएगा, ऐसा करके, यानी रानी का राज समाप्त होनी चाहिए, ऐसा बहुत प्रकार का आह्वान उन्होंने वहां पर किया। कुछ गुप्तचरों ने ये बता दिया अंग्रेज लोगों को, अंग्रेज के जो सैनिक थे चारों तरफ से तोप और बंदूक लेकर के घेर लिया उस पर्वत को। घेरने के बाद चारों तरफ से गोलियां, तोपों की गोलियां, आवाज चारों तरफ से होने लगी। यानी जो लोग थे उसे काफी लोग मारे गए। यानी खून की नदियां की त, ये तंजा नदी करके है और वहां पर तो रंग गया उसका पानी, काफी लोग मरे, कोई विधवा हो गया, कोई क्या हो गया, बहुत लोग मरे उसमें। वो क्रांति, उस क्रांति में तो वास्तव में बहुत लोग मारे गए, यानी जो जालियांवाला बाग कहते हैं उससे भी भयानक रहा है वो। तो उसमें तो बिरसा को पकड़ने में सफल नहीं हुए, बिरसा मुंडा वहां से निकल गए और निकल करके वो अपने साथियों के साथ उधर जो सिंहभूम है, चक्रधरपुर है, उस एरिया में रहने लगे। संजोग से क्या है कि एक गांव में धुआं उठ रहा था, धुआं उठ रहा था, लोगों को लगा कि ये कोई गांव है, इस गांव को देखना चाहिए। और वहां पर अंग्रेज के लोग गया और देखा कि वास्तव में सही जगह पर आए हैं। बिरसा मुंडा वहां पर थे और वो तारीख था तीन फरवरी उन्नीस सौ। तो उस तारीख को बिरसा मुंडा पकड़े गए और उनको ला करके रांची के जेल में डाल दिया गया। अब वहां पर भी उनको बहुत प्रकार की यातना दिया जा रहा था और उस यातना को सहते रहे। वो अंग्रेजों को मालूम था कि एक दिन बिरसा छूटेगा, अगर छूटेगा तो और भी तबाही मचाएगा, इसलिए ये जेल से छूटना नहीं चाहिए। ऐसा करके अनेकों प्रकार की यातनाएं उनको दिया जाने लगा। भगवान बिरसा मुंडा ने अपने अनुयायियों को उपदेश दिया था, उपदेश दिया था, यानी कहेंगे एक तो अपना स्वच्छता के लिए, जागरण के लिए और आध्यात्म की दृष्टि से उनका वो उपदेश था। पहला उपदेश क्या था कि नशा मत करो, अशुद्ध भोजन मत करो, घर को सदैव साफ सुथरा रखो और आंगन में तुलसी का पौधा लगाओ, बड़ों का सम्मान करो और कुसंगति से बचो। ईश्वर यानी सिंगबोंगा एक है, गाय की पूजा करो और समस्त प्राणियों के प्रति दया भाव रखो, सदैव एकजुट रहो। फिर उनका था कि अपने स्वधर्म पर विश्वास रखो, अपनी संस्कृति, अपने धर्म, अपनी परंपरा, अपने पुरखों पर अटूट विश्वास रखो।
ये हमारी पहचान है। और सप्ताह में एक दिन बृहस्पतिवार को अपने इष्ट देव सिंह बोगा की पूजा करो और हल मत चलाओ। और अंतिम जो उनका उपदेश था कि ईसाइयों के मोह जाल में मत फंसो। उन्होंने ऐसा उपदेश दे करके वास्तव में जेल में तो गए और जब वो पकड़े गए थे तीन फरवरी को, उस दरमियान में उनके सहयोगों को भी पकड़ा गया था। बहुत लोग पकड़े गए। बिरसा को तो रांची जेल में बंद किया। उनके लगभग तेरह साथियों को अंडमान की जेलों में ले गया और वहाँ पर उनको कैद की सजा सुनाई। वहाँ पर काफ़ी परेशान हुए। जिस दिन यानी 9 जून 1900 को बिरसा मुंडा का देहावसान होता है और ये देहावसान लोग कहते हैं कि किसी न किसी रूप में उनको षड्यंत्र किया गया, या तो दातून पानी में, चाय में, कुछ भी में भी कुछ न कुछ उनको जहर जैसा दिया गया, ऐसा कुछ आशंका लोगों को लगा। क्योंकि कोई पोस्टमार्टम तो ऐसा हुआ नहीं। क्योंकि फिर जब उनका बॉडी को ले जा करके रांची में एक कोकर एरिया है, एक नाला चलती है, उधर जा करके फेंक दिया। तो फिर अंग्रेज ने पूछा कि कहाँ किया, तो उधर फेंक दिया। अरे उसको फेंक करके मत रखो, उसको जला डालो। फिर उसको जला डाला कि फिर जीवित नहीं हो जाए। और वास्तव में नौ जून को बिरसा मुंडा गुजर गए, लेकिन उन्होंने अपने जीवन से समाज के लिए बहुत प्रेरणा दिया है। आज समाज, भारत सरकार ने भी भगवान बिरसा मुंडा पर अनेकों उनको रूप में सम्मानित किया है। झारखंड का विभाजन उनके जन्म तिथि 15 नवंबर 2000 को यानी अलग प्रांत की घोषणा हुई, उनका सम्मान दिया गया। बिहार रेजिमेंट, उनका जो घोष वाक्य है वो बिरसा मुंडा की जय है। भारत के पार्लियामेंट के परिसर में भगवान बिरसा मुंडा का मूर्ति स्थापित है। और 10 नवंबर 2021 को भारत के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने बिरसा मुंडा की जयंती को जनजाति गौरव घोषित किया है। ये पूरे समाज और देश के लिए वास्तव में गौरव है। हम बिरसा मुंडा के जीवन से प्रेरणा लें और समाज को भी इसके बारे में बतावें। धन्यवाद।